प्रधानमंत्री मोदी शुक्रवार को महाराष्ट्र के दौरे पर रहे। मोदी ने मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में शिरकत की है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि वे एआई के दुरुपयोग को लेकर चिंतित हैं। इस दौरान मोदी ने कहा कि एआई के एथिकल यूज के लिए ग्लोबल फ्रेमवर्क बनाया जाएगा। बता दें कि ग्लोबल फिनटेक 28 से 30 अगस्त तक आयोजित हुआ है। इसमें 800 से ज्यादा स्पीकर और 80,000 से अधिक प्रतिभागी शामिल हुए हैं। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास और सेबी प्रमुख माधवी पुरी बुच भी कार्यक्रम में पहुंची हैं। मोदी ने आज के संबोधन में कहा है कि पिछले 10 सालों में फिनटेक स्पेस में 31 बिलियन डॉलर से ज्यादा का निवेश हुआ है। 10 साल में हमारे फिनटेक स्टार्टअप में 500 फीसदी की वृद्धि हुई है। सस्ते फोन डेटा और जीरो बैलेंस बैंक खातों ने कमाल किया है। एक दशक में ही भारत में ब्रांड बैंड यूजर 6 करोड़ से बढ़कर करीब चौरानवे करोड़ हो गए हैं। आज 18 साल से ऊपर का शायद ही कोई भारतीय हो जिसके पास उसकी डिजिटल आइडेंटिटी यानी आधार कार्ड ना हो।